वाई सूबह के हो गए पांच अटालेस और अब निकल लिए वाई गैस करो कहा हम चल लें पिछे पिछे दो गाड़िये हमरे जागे चल लिए हम जा रहे हैं जी खाटू शाम के दर्शन करने है जाइँ जाँ दbum देख सकते हैं याप बहुत है फ्यूल भी दिल्वान है वी जाणी में बहुत हो तो भाईयो दिन सा निकल गया है टाइम हो चुका है आप 6 बच के 17 मिराट में और हम आ चुके हैं दिल्ली गाजयबाद एक्सप्रेस वे पे अपना जारे देख सकते हो मॉर्णिंग के इसनी बड़ी अताजिया हुआ लग रही है तो गाईज हमने करा लिया है फिर डीजल अपना फुल इसमें आ गया लगबद तीन हजार बत्तिस तैस लीटरिस में वह आ गया था डीजल और उसके बाद हम अपना चल दी हैं गुड़ाओं की तरफ आख एमियंस मॉल वाला आगया शाहिद सही है आख टी और गाड़ियां पीछे रह गई तो भाई अभी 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 क्रोस कर दिया है कि तोलटेक्स और वास्टएक हमने सकन करा दिया यह मैंसिज भाई भी तक आइया नहीं है कितने कटे एं कितने नहीं जितने कटते हैं आ आने साथ टोल प्लाजा था वो और अब हम बढ़ चुके हैं जैपूर वाले हाइवे पर जैपूर की साइड को पर जैपूर नी जाना जैपूर से पहले ही रास्ता कट जाता है शापूर नाम से एक जगा आएगी वहां से तो आप बने रही है व्लोग में वाकी अच्छी आप देख सकते हो 20.7 आ चुका है और क्रूस पर लगाई हुई है बस 80 90 80 90 2000 आप चल रही है तो गाई स्ट्रेचिंग के लिए उत रहे हैं जरा भी थोड़ा सा ना स्ट्रेच कर लेते हैं आपके अपनी गारियां पीछे आ रही है तो भाई हो आगे हैं मा ने सर वगेरा सब चीज क्रोस कर दी थी बावल पड़ा था रास्ते में बावल क्रोस कर दी अब हम रास्ते में हैं नीमराना की यहां से लगबग 20-22 किलोमेटर रह चुगा है नीमराना वह जा रहे हैं वहां देखें कोई होटल अगर आपना ब्रेक्वास्ट करते हैं फिर मॉर्णिक से पीड लिमीटर भी पीछे मेंचन थी अब पहुंच रहे हैं दीरे दीरे अप्डेट करेंगे आपको कितना टाइम लगा एक्जैटली कैसे क्या क्या कितना अपका एक्सपेंस वगर आने वाला है सब चीज बताएंगे आप अर्ली मॉनिंग जाते हो तो कब तक आप दर्श यह वाई कुछ लूक यहाँ पर में रोड पर बिल्कुल ना लोग देख रहे हो तो यह एक फोटो भी लेंगे या लेनो लेड़ फोटो लेप फोटो लेप फोटो लेप फोटो और गाइस कितने अच्छी लूक आ लिए अधर से देख रहे हैं आप बुछी स्यास इंसिदेंस बताऊंगा मैं आपको यह देख यह कितने गजब लुक टैक्सी लुक यह देख यह देख रहे हो तो देखते हैं खाने पीने का क्या प्रबंद है खाना पीना करते हैं फिर पर लो बाई हमारी तीसरी काटी भी आ चुकी है हम कि एकटी महीं हम में आ चुकी है कि पोरी का झालो उपिär dewी और बाई झालो बाई हम झोंड़ी-घयाओगा तो वही अब यहां आगया हम राइट ले लिया था हमने कहां से बहला शापूरत नाम से जगह पड़ती है अब हाँ से थोड़ा सम आ गया है तो यहां वही है टोल वोल का सिस्टम है कुछ पता नहीं पर्चे वर्चे काट रहे हैं क्या है काफी देर सो जाम लग रहा है कैसी शेयरे है अरी जैसा हम देख रहे हैं गशी लेकितले लेते हैं वाकी दो जगह इससे पेला टॉल पड़ा तो अभी तक मैसीजी नी अई तो अभी तक मेसीजी नी अ कितने कटे कितने नहीं कितने का भी है कि आने जाने का भी आने जाने का 60 रुपे में 35 का वैसे था तो भाई यह देखो पूरा नजारा देखो आ विल्कुल मतलब अलागी रास्ते में फील ही आरी है भाई लगी विल्कुल जिसा कहा अगय हो कि अगरे के सब यह खाट यह सब खाटू वाले आरे हैं अगया यह देखते रहां है अगया रास्ता तो यह बन वेई है बस इसलिए टैम लगता है यह पचास किलो मेटर में भी एक घंटा और पैतालिस मिनट और जाम के साथ दो गंटा इम आनो बता हो पचास साथ किलो मेटर के दो दो गंटे लगने है यह अगर आप यहां पर आओ तो थोड़ा सा ताइम को कंसिडर करके आना एक दिन में शायद ऐसा भी हो सकता है कि ज्यादा भीड है अगर वीकेंड पर आओ तो शाम हो जाए फिर रात भी आपको हो सकती है यह सब आप सी क तो भाई खाटू शाम अब यहां से रह गए है अब नातू सर आ गए है खाटू शाम यहां से रह गया 35 किलो मेटर और यह दिखा रहा है एक घंटे कर आस्ता है वाग के भाई बहुत ज़्यादा ट्राइक है गाड़ी एक दम चिपक चिपक के चल रही है इस सिंगल रोड ह यह इदर सी आ रहे है इदर सी जा रहे है तो और जानवर वानवर भी रह आ जाते हैं यह से आप देख सकते हो सामने पहेड़ दिख्रियों में आपको रोक के रोक के रोक कि अ मैं यह देखे हैं अ तो अठत्तर ही आ गए हाँ जीरो घर पी का रहा था तो और अभी 30 है तो मानके चलो 300 से उपर ही पड़ेगा 310 के आस पास लोग भाई नहीं नहीं गाड़ी लेकर भी पूजा कराने जा रहे हैं तो हमारे बीचे गाड़ी का रही है इसका भी भी बिल्कुल नया नमपर है टेंप्रेडी वही महु आ गए है और अभी हमें एस्टिमेटेट टाइम दिखा रहा है बारावजे का दिखा रहा है और आ आ चुके है अब यह रिंगस करके जगह है और यहां से दिखा रहा है सौड़े चार किलोमेटर वह पिछावाला लाया लंबाता है यूटन टाइप सा तो इस पूल के नीचे सा राइट करा दिया था हमको अब हम चल रहे हैं कुछ लोग दूसरी साइट सा रहे हैं तो यह जंडे वाकी बहुत यहां पर जंडे देखने के लिए मिलने हैं लोग पूरे उत्साहित हैं जंडों के साथ अपने गाडियों पर जंडे लगा कर ला रहे हैं तो भाई आगाए बाकी पार्किंग लगा दी हमने गाड़ी की सोर पे लिए भाई और पार्टिंग जीपकार यहां गाड़ी लगा दी अब जा रहे हैं अब उधर की तरफ जाना है वहां जंडा है उधर की साइड में दौार बड़ा दौर वहां सब दूसरी हमारी गाड़ी यह उसका वेट कर रहे हैं जाम मैं फस गय और टाइम आप देख लो कितना हो गया है आते दो बचके तेरा म सब्सक्राइब है तो वहाई गाड़ी तो पार्किंग में लगा दी यह उतर गए हैं और हम सामने आप देख सकते हैं श्री श्याम शर्णम यह में गेट है उसके पिछे तो तिरंगा भी दिख रहा होगा तो आप तिरंगे मिल रहे हैं जैसकि मैं आपको पहले भी दिखाय सब्सक्राइब के आसपास लोग आये हुए हैं जगा जगा से लोग आये हुए हैं तो तो भाई हमने टिका वगरा लगवा लिया है आप देख सकते हो रादे रादे और बीटी हो गई है हमारे कुछ साथी हैं जो बहुत ज्यादा हो चुके हैं उनको रास समझाते हैं फोन की बैटरी भी डाउन होती जा रही है लेकि वह समझ नहीं पा रहे हैं हम उनको बता रहे हैं कि एक हिंदुस्तान पैटॉलियम पढ़ता है बजंडा है यहां पर अपर तप रही है पैर जो है जल रहे हैं तो फोड़ा सा ऐसे टाइम पाहे हैं आप भी जो आको पैरों को जाधा कश्टना हो बीड़ी कि तो चलो कोई दिक्वत नहीं है लिक्कत यहां पर गर्मी किया जाते है बस फोड़ी से बस यहां से एक क्लो मिटर है पैदल यात्रा जै शिरी शाम जै शिरी शाम तो भाई जैसे कि आपने वीडियों देखा एक किलोमेटर दूर रह गए थे हम अब रह चुके हैं लगबग पांसो मिटर दूर रह गया राप अभी देख सकते हो भीड बढ़ने पर ही है अब आने वाले कम है जाने वाले जादा है तो आप देख सकते हो कि मंदियों पर जागा कितने चाहंब अब दूहते हैं जाइदा भीडे बिलने ही मिलने हैं है तो वहाई और थोड़ा बहुत और सफर बचा है हम कंटिनस से चली रहे है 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 ताम मैं जुल को आपको अ सब्सक्राइब होड़ कर घाःफी आए मैं एफूर आये था दावक रख ने सब्सक्राइब तर हम दो अब आप अब आप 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 यह ताइम हो चुगा है लगबख साड़े चार और अभी भी हम सेहां नियुक्त लाइनका सेपरेशन मना रखा है आप डेख सकते हैं अब आप आप कि आपको अब डर्शन होते हैं। आपको अफडेट करता रहूंगा बाकि बीज-बीज-बीज-बीज में जयगि जया करद कर आप कर दो कि अजिति जोड़े कि रोड़े जो जो एब ऑफ तर्वण हो गए और अब आद रिच्ट यह दुगान्ध दर्शबन हो गए और अब में निकल चुकहां वाप्सी तो भाई वाप्सी में भी अबना देख सकते हैं अब इतनी वीड है तो बाई चल दिये हैं अब अपना जो में दुआर था बड़ा वाला तो बाई पार्किंग की तरफ को बढ़ चुके हैं गेट हमने जो बड़ा गेट बोलते हैं वो अभी हमने पार कर दिया था आपने देखा ही होगा इससे पहले वाले शौट में अब हम यहाँ से थोड़ी ही दूरी पहर ख़ड़ी है वहाँ से गाड़ी उठाते हैं और अपने सिकER रोड आप़र जो जाम है ये इधे वाले रूट पर मिलता है अपको यह जो आपका रिंगस साइट पड़ती है रिंगस आपका बीच में टोल पड़ता है वहाँ पूरा जाम मिलता है तो अगर आप आओगे ना तो रिंगस की साइट से ना आके आप सीकर रोड पकड़ो सीकर रोड पर जाके सीधा वो फुलाइओवर पर मिल जाता है रास्ता तो वहाँ पर आपको टोल भी नहीं बचेगा टोल भी नहीं पड़ेगा और जो आपका टाइम है वो बहुत बच जाएगा बस पांच-दस किलोमेटर चाहे दो फाल तो पड़ता है तो काफी सही रास्त काम चला है रोड पर आने के लिए बैठ गया फिलाल यहां पर रामा रेष्टोरेंट करके था रास्ते में तो यहां बैठ चुके है अब खाना ओड रखिया है अब वहाँ आरे बार का वीव है बार गाड़ी मश्करीब हो है जाए और चाहे जाए तो भाई रात आगे थे हम दो सबादो बजे के आपपास और नेनी तेज़ा रहे थी कि कल ब्लोग एंड नहीं रपाए हम तो भी एंड कर रहे हैं टोटल जो ट्रिप रही है वो मैं आपको दिखाऊंगा नीचे चल के वाई देख लो कितनी चली रही है चैसो बैंड एक तंक कि अपने फुल कराई थी तब उसमें आगया था 32-33 लिटर कुछ उसमें पहले था तो हमारे टंकी फुल होगी थी तीन हजार का डीजर लगा और यह साथ सो क्लोमेटर के असपास चली है ओनने एवरेज इसका 19 और 20 दिखा रहा है फिलाल माईडी में लेकिन जाम में कम भी कमेंट करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना फीक है विलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो और आप